Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. So बच्चों आज स्टार्ट कर रहे हैं हम एक्सरसाइज 7.3 हमारे इंटीग्रेशन की। ये integration chapter number seven NCERT integral का हम एक्सरसाइज 7.3 स्टार्ट कर रहे हैं। और आज की क्लास में बेसिक हमें जूझना है जिस कंसेप्ट से, वो है ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन। तो आज हम ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का इंटीग्रेशन बेसिकली करेंगे। ओके, सो आज हम ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का इंटीग्रेशन करने जा रहे हैं, मगर कैसे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन रहेंगे? जो मल्टीपल फॉर्म में रहेंगे। एक्चुअली जैसे साइन स्क्वायर एक्स लिखा है, तो साइन स्क्वायर एक्स को आप क्या लिख सकते हो? Sine x into sine x. तो मैंने साइन स्क्वायर एक्स को क्या कह दिया? मल्टीपल फॉर्म में है, मतलब मल्टीप्लाई में है। अब एक चीज मैं आपको बता दूँ, जो इंटीग्रेशन होता है वो कभी भी मल्टीप्लिकेशन फॉर्म का सपोर्ट नहीं करता है। इंटीग्रेशन जो होता है वो एडिशन फॉर्म का सपोर्ट करता है। ओके, हाँ, एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन बिल्कुल सही है ना। तो आपको एडिशन फॉर्म या सब्ट्रैक्शन फॉर्म में आपको अपने क्वेश्चन को ले करके आना है। आपका क्वेश्चन तभी सॉल्व होगा जब आप उसको या तो एडिशन या आप सब्ट्रैक्शन फॉर्म में लेकर के आएँगे। तो सबसे पहले तो आपको ट्रिग्नोमेट्री के बेसिक कन्वर्जन आने चाहिए इस चैप्टर में। अगर आपको बेसिक कन्वर्जन आते हैं तो आप उसको कन्वर्ट कर पाएँगे। कुछ क्वेश्चंस होते हैं जो आपको बेसिक कन्वर्जन करते हैं। ओके, तो बच्चों आपको मैंने बताया कि इंटीग्रेशन में आपको बेसिकली करना क्या है कि आपको प्रोडक्ट फॉर्म को एडिशन या सब्ट्रैक्शन फॉर्म में आपको लेकर के जाना है। अब कैसे लेकर के जाएँगे? जैसे मान लीजिए आपके पास में कोई इंटीग्रेशन आता है, integration of sine A into sine B. अब यहाँ पे डेफिनेटली ए और बी एक्स के एंगल होंगे, तभी तो मैं यहाँ पे डी एक्स रख रहा हूँ। तो sine A into sine B या कह लीजिए sine A into cos B या cos A into cos B, कुछ भी हो सकता है। तो आपको इसको कन्वर्ट करना है किस फॉर्म में? प्रोडक्ट फॉर्म को एडिशन फॉर्म में। तो आप क्या करेंगे यहाँ पे इसको इंटीग्रेट करने के लिए टू का डिवाइड करिए और टू का मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये हो गया two sine A cos B और यहाँ पे डी एक्स। अब आप जानते हैं कि two sine A cos B का फॉर्मूला होता है, ना ना बेटा, two sine A cos A होता है ये, वो जो आप कह रहे हो। तो two sine A cos B का फॉर्मूला होता है sine A plus B plus sine A minus B plus sine A minus B. तो मतलब आपको एक बार ऐड करना है, एक बार आपको सबट्रैक्ट करना है। तो आप क्या लिखेंगे, I is equals to one by two बाहर बैठा रहेगा, उससे कोई दिक्कत नहीं, कांस्टेंट हमको कोई परेशान नहीं करते हैं। तो वन बाई टू ब्रैकेट के अंदर sine A plus B A plus B plus sine A minus B का क्या हो जाएगा? डी एक्स हो जाएगा। अब आप इन दोनों फ़ंक्शन को अलग अलग कर सकते हैं। सो वन बाई टू अलग अलग कर लें। फ़र्स्ट फ़ंक्शन इंटीग्रेशन होगा साइन ए प्लस बी का एक्स के रिस्पेक्ट में and second function sine A minus B का एक्स के रिस्पेक्ट में। क्लियर कि नॉट क्लियर? तो इस तरीके से आप अलग अलग फ़ंक्शन को इंटीग्रेट कर सकते हैं। क्लियर? <clears throat> तो इस तरीके से कन्वर्ट आप करेंगे मल्टीप्लाई फॉर्म को प्रोडक्ट प्रोडक्ट फॉर्म को एडिशन फॉर्म में या सब्ट्रैक्शन फॉर्म में। एक चीज़ याद रखिएगा। अब दूसरा एक फॉर्मूला जो याद रखें आप, देखिए साइन टू थीटा का फॉर्मूला होता है two sine theta cos theta. तो यदि आपके पास में कोई क्वेश्चन इस तरीके से आ गया है कि find integration of sine x into cos x, ये देखिए तो दोनों के एंगल सेम है, तो आप यहाँ पे टू का डिवाइड कर दें और टू का मल्टीप्लाई कर दें तो वन बाई टू बाहर आ जाएगा और इंटीग्रेशन के अंदर कितना आ जाएगा? Sine two x d x. अब तो आप बड़े आराम से कर सकते हैं क्योंकि ये मैंने आपको सिखा रखा है कि ये एक्स की पावर वन है, यहाँ पे लीनियर फ़ंक्शन है तो टी ले लीजिए। ओके, यदि डायरेक्टली इंटीग्रेशन की बात करूँ तो कितना आ जाएगा? वन बाई टू, इंटीग्रेशन में कोफिशिएंट अपॉन में आ जाता है और साइन का कितना होता है? माइनस कॉस टू एक्स। तो इसका जो आंसर आएगा वो बनेगा minus cos two x plus four plus c, sorry आप divide by four plus c. बोलिए क्लियर है?
Yes sir.
Okay, तो इस तरीके से आपको फॉर्मूले बनने चाहिए। और कुछ फॉर्मूले देख लेते हैं हम, बहुत काम में आते हैं जो। One plus cos two x equals to two cos square x, एक ये फॉर्मूला है। Second, one minus cos two x equals to two sine square x, एक ये फॉर्मूला है। तो देखिए ये कॉस स्क्वायर एक्स है, तो कॉस स्क्वायर एक्स को जो कि प्रोडक्ट फॉर्म है उसको सम फॉर्म में बदल सकता है। ये क्या बन जाएगा? One plus cos two x by two, और यहाँ पे साइन स्क्वायर एक्स जो है ये कन्वर्ट हो जाएगा और ये बन जाएगा one minus cos two x by two. Clear? तो आपने देखा कि कॉस स्क्वायर एक्स और साइन स्क्वायर एक्स इस तरीके से इजीली कन्वर्ट हो जाते हैं। ठीक है बेटा?